Hello everyone, welcome back to Manoranjanb. Yeh Rishta kya kehlata hai एक ऐसा सीरियल जो पिछले पंद्रह सालों से सभी फैंस के दिल की धड़कन बन चुका है। एक ऐसा टीवी शो जिसने हिना खान, शिवांगी जोशी, हर्षद चोपड़ा, प्रणाली राठौड़ जैसे ना जाने कितने ही एक्टर्स की जिंदगी संवार दी। एक ऐसा शो जिसके चाहे कितने भी सीजन आ जाएं, लेकिन फैंस उसके हर एक सीजन को बहुत ज्यादा प्यार करते हैं, हर एक स्टार कास्ट को वो बहुत ज्यादा प्यार करते हैं। Yeh rishta kya kehlata hai एक ऐसा शो जिसे बच्चे भी देखते हैं तो उनके माँ बाप भी और दादा दादी भी। Yeh rishta kya kehlata hai एक ऐसा टीवी शो है जो शायद सौ साल तक भी चलता रहे तो फैंस इससे बोर नहीं होंगे। इस शो के मेकर्स ने ना जाने ऐसा कौन सा कमाल कर दिया है कि ऑडियंस इस शो से इतनी ज्यादा कनेक्टेड है कि जब भी इस शो को ऑफ एयर करने की बात होती है तो फैंस इस बात को बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं करते और शो के मेकर्स हर बार फैंस के आगे मजबूर हो जाते हैं और इसी तरह पंद्रह साल से ये शो लगातार चल रहा है। लेकिन शो को लेकर अब एक बुरी खबर है, ना चाहते हुए भी इस शो को अब बंद करना पड़ रहा है। जी हाँ, सही सुना आपने, Yeh rishta kya kehlata hai जल्द ही ऑफ एयर होने वाला है। हालांकि इस शो का नया सीजन हाल ही में शुरू हुआ है जिसमें गर्विता और rohit purohit नजर आ रहे हैं। शो का नया सीजन भी फैंस को बहुत ज्यादा पसंद आया। अगर बात की जाए टीआरपी की तो इस बार भी टॉप फाइव में रहा। हालांकि शहजादा धामी इस शो से आउट हो चुके हैं, जिसकी वजह से शो से जुड़ी ऑडियंस थोड़ी नाराज दिखाई दे रही है। लेकिन शहजादा और प्रतीक्षा के शो से आउट होने के बाद भी टीआरपी में कोई खास फर्क नहीं पड़ा है। सोशल मीडिया पर ये खबरें तेजी से फैल रही हैं कि Yeh rishta kya kehlata hai जल्द ही ऑफ एयर होने वाला है और इस बात की मेकर्स ने पुष्टि भी कर दी है। लेकिन हम आपको ये बता दें कि Yeh rishta kya kehlata hai के फैंस को टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, क्योंकि फिलहाल ये show off air नहीं होने वाला है। किसी भी शो की स्टार कास्ट को जब निकाला जाता है तो थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स तो आती ही है, लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं कि मेकर्स उस शो को ऑफ एयर कर देंगे। जब पुराने एक्टर्स को नए एक्टर्स से रिप्लेस किया जाता है तो टीआरपी भी थोड़ी गड़बड़ा जाती है। शो की टीआरपी बढ़ाने का ये एक नया तरीका है कि अगर किसी शो की टीआरपी बढ़ानी हो तो उसको ऑफ एयर करने का ऐलान कर दीजिए। Yeh rishta kya kehlata hai कि ऑडियंस का कहना है कि ये सिर्फ एक शो नहीं है बल्कि एक इमोशन है जिसके साथ वो काफी ज्यादा कनेक्टेड फील करते हैं। जब शिवांगी जोशी को प्रणाली राठौड़ ने रिप्लेस किया था तब भी इसी तरह की बातें हो रही थी कि शो ऑफ एयर हो जाएगा क्योंकि ये शो नहीं चल पाएगा। लेकिन शिवांगी जोशी के बाद प्रणाली ने भी इस शो को अच्छे से संभाला और टीआरपी हाई ही रही। Yeh rishta kya kehlata hai कि नए सीजन की स्टार कास्ट भी बहुत ज्यादा हार्ड वर्किंग है और फैंस को उनका वर्क काफी ज्यादा पसंद आ रहा है। ऐसे में बिल्कुल भी ये उम्मीद नहीं की जा सकती कि ये शो ऑफ एयर हो जाएगा। वेल, ये कंफर्म हो चुका है कि Yeh rishta kya kehlata hai फिलहाल ऑफ एयर नहीं होने वाला। इस शो की अब तक की सभी लीड जोड़ियों को फैंस के द्वारा बहुत ज्यादा पसंद किया गया है। अगर आप भी Yeh rishta kya kehlata hai के फैंस हैं तो आपको सबसे बेहतरीन और खूबसूरत जोड़ी किसकी लगती है कमेंट जरूर करें। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब जरूर कीजिए।